हे गाइस तो आज जो रेसिपी है बहुत ही अमेजिंग है, क्योंकि ये बहुत बहुत ज़्यादा हेल्थ से लोडेड है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन है, इसमें बहुत ज़्यादा जो हेल्दी न्यूट्रिएंट्स है वो है और ब्रेकफास्ट जो है वो आपका बहुत अच्छे से हेल्दी हो जाएगा। तो ये जो मेरी रेसिपी है ज़रूर ट्राई कीजिए और ये जो रेसिपी है बहुत आसानी से बनती है। ज़्यादा कुछ करने की किचकिच नहीं है। आपके घर में जो भी आटा अवेलेबल है उसे आपको डाल के ये जो पराठा ये बना सकते हो। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी है। अगर आपको ये रेसिपी तो सबसे पहले जो हमें चीज़ लगी वो है पत्ता गोभी। तो पत्ता गोभी की पेस्ट करके लिए मैंने, फिर धनिया और मेथी जो है उसकी भी पेस्ट करके लिए। तो वन वन कप वो दोनों लिया है। उसके बाद यहाँ पे जो हम डालेंगे वो है आटा। तो यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा लिया है। तो ये जो गेहूँ का आटा है, यह करीब करीब एक कटोरी भर लेना है। और जो भी इंग्रेडिएंट्स यानी कि जो भी आटा हम यूज़ करेंगे इसे छान के लेना है हमें। ठीक है तो अब गेहूँ का आटा जो है एक कटोरी लेने के बाद अब हम दूसरा आटा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है ज्वार और बाजरे का आटा। तो ये भी मैंने एक कटोरी भर लिया है और इसे भी हम अच्छी तरीके से छानेंगे। तो ये छानने के बाद अभी जो भी इंग्रेडिएंट्स यानी कि जो भी आटा लेंगे सभी छान के लेंगे। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे करीब करीब तो गाइस अब हम इसमें डालेंगे करीब करीब एक बड़े कटोरी चने का आटा, यानी कि बेसन। तो ये भी हम छान के ही डालेंगे, ठीक है। तो अब ये डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से छान लें और इसके बाद हम डालेंगे हमारा नेक्स्ट आटा। बेसन का आटा डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे करीब करीब एक कटोरी चकली का जो आटा है वो। तो चकली का जो आटा है वो मैंने अभी तक उस पर वीडियो नहीं बनाया कि उसका आटा कैसे बनाते हैं, पर अगर आप मुझे रिकमेंडेशन में यानी कि रिकमेंड करते हो मुझे या कमेंट में बताते हो तो मैं ज़रूर वो भी वीडियो अपलोड करूँगी। और उसे भी जो चकली का आटा है उसे भी अच्छी तरीके से छान के लेना है हमें। तो गाइज़ अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन। तो आपके टेस्ट अनुसार आप अजवाइन डालें। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून इतना अजवाइन डाला है। अजवाइन डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे तो अब हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून इतना हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे मैंने हाफ़ टी स्पून इतना हल्दी पाउडर डाला है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो यहाँ पे नमक मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून। तो हाफ़ टी स्पून इतना नमक मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। तो करीब मैंने चाट मसाला ज़्यादा डाला था तो वो भी खारा ही होता है, तो इसीलिए। तो गाइस अब हम क्या करना है कि इसमें हम डालेंगे तो गाइस अब हम इसमें डालेंगे करीब करीब दो मीडियम साइज़ इतने जो ऑनियंस हैं वो। तो ये मैंने बारीक कटे हुए हैं और उसके बाद अब इसमें मैं धनिया डालूँगी। तो करीब करीब टू टेबल स्पून या थ्री टेबल स्पून आप धनिया डाल दीजिए इसमें, ठीक है। तो अब इसे डालने के बाद अब इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे।
तो अब इसे जो है अच्छी तरीके से मिक्स कर लो, यानी कि जो हमारे ग्रीन वेजिटेबल्स है और हमारे जो आटा है इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसके बाद आप इसमें थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छी तरीके से आटा गूंद सकते हैं। ठीक है, तो जैसे आप देख सकते हो तो इसमें मैंने पानी डाल के अच्छी तरीके से ये मिक्स कर लेना है। उसके बाद मैं इसे अच्छी तरीके से अपने हाथों से मसल लूँगी, यानी कि इसका आटा जो है वो गूंद लूँगी। तो अब जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे मैंने हाथों से मसल के ये जो पीठ है वो बना दिया है। तो अब जो है इसको हमें बेलने की बारी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा पहला जो है आटा लगा दीजिए, यानी कि जो हमारा पराठा है वो नीचे चिपके ना, इसलिए। अगर आप चाहे तो ये बेलन से भी कर सकते हैं, पर मैं इसे हाथों की मदद से, हाथों की मदद से भी इसे अच्छी तरीके से हम बना सकते हैं। अगर आप चाहे तो बेलन भी यूज़ करते हैं, सेम प्रोसेस है। बस ध्यान रखिए कि आपका जो पराठा है वो जो है नीचे चिपके ना, इसलिए आटा ज़रूर लगाए। तो देख सकते हैं अच्छी तरीके से जो पराठा है वो बड़ा बनते जा रहा है। तो यहाँ पे मैंने हाथों का मदद इसलिए करा है क्योंकि मुझे ये कन्वीनियंट लगता है और बहुत इजी लगता है। अगर आपको बेलन से पसंद है तो बेलन से कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम छोटे छोटे होल करेंगे, यानी कि जो ऑयल है, यानी कि हम जो घी डालेंगे इसमें वो अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब हो। यानी कि जब हम इस होल में से जब घी डालेंगे तो जब हम तवे पे सेक रहे होंगे तो क्या होगा ना कि अच्छे तरीके से जो घी है वो तवे पे लग जाएगा और ये पराठा है जो अच्छा बन जाएगा। तो मैंने क्या किया है कि पहले जो है हमारा तवा गरम करने के लिए रख दिया है। अब हम इस पहले तवे पे लगाएंगे बटर। तो करीब करीब हाफ टेबल स्पून इतना बटर मैंने डाल दिया है। स्प्रेड कीजिए बटर हर ओर। अब हम इस पर हमारा पराठा डाल देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इस होल में से आपको घी चाहिए तो घी डाल दीजिए और ऊपर से ना ज़रा पानी लगा दीजिए, यानी कि जो वाइट जो आटा लगाया था तो वो दिखेगा नहीं, इसलिए थोड़ा पानी डाल दीजिए ऊपर से। तो जो घी है वो इन छोटे छोटे होल जो है इसमें घी डाल देना है, जैसे मैंने पहले डाल दिया है। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो और साइड से भी बटर डाल सकते हैं। तो बटर डालने के बाद you know ये चॉइस है कि अगर आपको बटर डालना है या घी डालनी है, तो मैं तो यहाँ पे घी डाला है, बटर भी डाला है। तो बस अब घी बटर डालने के बाद बस अब इसको टर्न करेंगे। अब हम इसको टर्न करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे टर्न कर रही हूँ। तो बस धीरे से इसको टर्न कर दीजिए और देखिए हमारी जो पराठा है वो अच्छी तरीके से क्रिस्पी क्रिस्पी हो गया है और देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत अच्छा दिख रहा है। तो नीचे से अच्छी तरीके से जो है सेक लिया है पराठे ने और देख सकते हैं कितना अच्छा रंग आया है इसको और बहुत खूबसूरत दिख रहा है। तो इसी तरीके से आपको दूसरी साइड भी गर्म करके लेनी की सेक करके लेनी है। सो ये होने के बाद आपका पराठा जो है वो रेडी हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने डिश जो है, डिश में सर्व कर चुकी हूँ पराठा में। कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आप भी ज़रूर रेसिपी ट्राई करो और ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी।